तो कैसे हैं आप सब उमीद करता हूं सब ठीक ठाक होंगे मेरी दौा है आप हमेशा हसते रहें मुस्कुराते रहें हमें अपना प्यार दिखाते रहें मेरा नाम है सादिक और आप देख रहे हमारा यूटूब चैनल हाजरे की नई और एकसाइटी वीडियो के साथ वीडियो अजी टाइम हैस कम टू एरेडिकेट्स एंड ब्रेक खालस्तानीज चलिए मिलके देखते हैं जी मेजर साब आज फिर खालस्तानीओं के पिछे पड़े हो हैं और फिर उस पर करते हैं अपना रियक्ट हमारे रिब्यूस को जाने के वीडियो को पुरा देखिए और अगर आप हमारे चैनल पे नहें हैं चैनल को लाइक किजिए सब्सक्राइब कीजिए और आले इंप्रेस करना तुमादी पूलिये चलिए फिर शुरू करते हैं मेरा टार्गेट है गुर्पतवन सिंह पन्नु ही शुड गो जेल एनिबड़ी लीडिंग पर जो कौम बनी है जो देश बना है नफरत के फाउंडेशन पे वो नफरती तो तब ही एक्सपोस होंगे देखना सब खालिस्तानी आ जाएंगे अपने बाप को बचाने औरे हमारे अब्बू को क्या कर दिया हमारे अब्बू को क्या कर दिया जैन दोस्तों मैं हूं बेज गारवारी और आप देख रहे हैं दचानक क्य इस वीडियो को लाइक करिया हमारे चानल को सब्स्राइब करिया और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा आज मेरा पैगाम है पाकिस्तानी सुरों को पाकिस्तानी भाईयों बहनो आप बुरा मत मानना मैं आपको नहीं कह रहा हूं लेकिन पाकिस्तानी सुर कौन तुम एक्चली ओप। पाकिस्तानी सुरों अब मेरी बात सुनो तुम लोगों ने एक पोस्टर निकाला है ठीक है न? चलो इस पोस्टर को डिस्कस करते हैं खालिस्तान फ्रीडम रैली ओई-ओइ-ओय ये कनड़गा में निकाल रहे हैं इनको खालिस्तान बनाना है जाके चलाना है जब वहाँ पे जाता है तो फिर यह बखवास करता है क्योंकि पड़े लेकर तो नहीं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है नहीं काम तुमने वही करने हैं अब देखो आठ जुलाए को साड़े बारा बजे ग्रेट पजाब बिजनेस सेंटर मेल्टन में और ल कॉंसिलिट है वो टावा में हाई कमिशन है फरक पता है ना कॉमन विल्थ कंट्रीज का कि उसको भी बेचकर खा गए जैसे तुम्हारे बाप है जाहिल पाकिस्तानी वैसे तुम भी जाहिल हो खा गए बेचके ठीक है और यहां पे इन लोगों ने लगाई है यह इंडिया के पोस्टर शावाश बेटे शावाश खालस्तानी ओब तुम्हारे बाप का बाप तुम्हारा बाप पाकिस्तान और पाकिस्तान बाप मेजर गौरावारिया अब मेरा पोस्टर देखो his arrest and conviction ठीक है जी एने information given to law enforcement agencies in the US Canada UK wherever this man is floating around leading to his arrest and conviction उस बंदे को जो इसका conviction करवाएगा जिसकी information से इसका conviction होगा है जेल डाएगा उसको मेजर गौरवारिया 10,000 US dollar देगा या फिर उसके equivalent pound euro जो भी आप लेना चाहते है Canadian dollar जो भी आपकी मर्जी है ठीक है मैं आपको वदा करता हूँ मैं यह दूँगा आपको ठीक है यह मेरी जबान है और मैं जितने भी NRIs हैं वहाँ पे हिंदू, मुस्लिम, सिख, हिसाई जो भी है ठीक है मैं आप से कहता हूँ कि आप अपनी communities में यह fundraise करिए fundraise करिए आप कहते हैं ना आप भारत से महबबत करते हैं और मैं जानता हूँ आप कितनी महबबत करते हैं आप इतना प्यार करते हैं अपने देश को यह मैं जानता हूँ आप लोग पैसा एकटा करिए जादा पैसा भी खटा है, हजार हजार डॉलर खटा करिये, खोद अपने पास रखिये, यहाँ पर भारत किसी को बेजने की जरूत नहीं है, आप अपने पास रखिये हो, पैसा अपने पास से खटा करिये, और identify करिये, get in touch with, get in touch with the High Commission in Canada, in Ottawa, get in touch with the Embassy in Washington DC, get in touch with the High Commission in London, wherever you are, और आप इनको बोली, आप जिम्मेदारी उठाईए, High Commission आपको प्रूफ देगा, कि ये खालिस्तानी था, जिसने जंडा उतारा था उपर से, ये खालिस्तानी था, जिसने पत्थर फेका था, राइट, वो आपको प्रूफ देंगे, और आप जिम्मा उठाईए, आपकी Indian communities है आप case file करी, आप में से कई-कई lawyers है, ये तो सारे ऐसी कूड कबार हैं, जो खालिस्तानी था, बस कही कुछ नहीं है, they are worth zero, worthless people, आप लोग करिये ये सब, मैं आपको support करूँगा यहां से, और मैं किसी से यहां से भारत में पैसे नहीं कट्टा कर रहा है, मुझे एक रुपे पन्नू, I will give him 10,000 dollars, मैं 10,000 dollars दूँगा, या फिर euro pound, जो भी उसका conversion है, उसके बराबर पैसा दूँगा, और मैं भारतवास के उसे चाता हूँ कि आप एक करो, आप एक करो, खुद पैसा एक खटा करो, खुद वो पैसा dollar pound, euro, अपने पास रखो, नो need to give it to anybody, अपने पास र गरदन से पकड़ पकड़ के जेलों में डालो, ये भारत मा के सामने आखें दिखा रहे, इनकी आखें निगाले के गोटियां के लो, समझ गए? एक और चीज मैं बताता हूँ, इनका बाप कौन है? इन खालिस्तानियों का नाजाइस बाप कौन है? इनका नाजाइस बाप ह है ठीक है और एक महांदर्म सिख्धर्म का नाम नीचा कर रहे हैं और इनका और कोई तीसरा काम ही नहीं है इनका यही काम जो 99 परसंट सीक्स है जो कि बार वह मुझे फोन करते कह रहे मेजर साब हैं घर रखाय करें यह इतने बड़े नासूरे पर रहें कि रहा हम लोग फैमली वाले लोग है मैं डर लगता है इन लोगों से यह गुंडे मवाली है ड्रग पेडलर्स है खालिस्तानी यह देड़ वर्स टॉफ द लॉट यह जानवर से गई गुजरे हैं यह ऐसा बोलते हैं वो लोग और मुझे फोन आते हैं उनके तो मैं इस एक है तो we are peaceful people और कभी-कभी हमारी spelling पीच की ना पी एसी नहीं होती वह कुछ और पीस हो जाती टुकडों माला पीच लेकिन डाट अपार्ट डाट पार्ट पीस्फुली आप यह काम करिए कानून के तहत यह काम करिए और कानून के तहत इनके ना गरेबान पकड़ पक लेजरर आप नियुक्त करिए वो पैसे रखेगा सारे के सारे अपने पास इस पैसे से आप भीड़ इखटा करिए और मैं आपको बताता हूं यह आप लोग को बड़ा दुख होता है ना जब तिरंगा नीचे उतारा जाता है दुख होता है कि नहीं होता यह पता है क्यों हो सेन फ्रेंसिस्को में जहां पर कॉंसुलेट है वाशिंग्टन डी सी जहां पर हमारा एंबसी है चाहे फिर आप बात करो उटावा की जहां पर हाई कमिशन है चाहे आप बात करो कहीं और के टॉरंट हो की बात करो ठीक है जहां पर हमारा कॉंसुलेट है जहां जहां पर खा सूर की जड़ पाकिस्तान है और खालिस्तानियों का जो इलेजिटिमेट बाप है ना वो पाकिस्तान है आप जब नस दबाओगे पाकिस्तान की तो खालिस्तानियों की चीख निकलेगी आप गैरंटी ले लो मुझसे आप इनकी नस दबाओगे आप खालिस्तानियों पर मैं आपका भाई हूँ मैं आपके साथ खड़ा हूँ मैं आपके साथ चलूँगा दिल्ली में जो पाकिस्तान का हाई कमिशन है चानक केपुरी में उसको गेरो सब के सब और क्यों सिख हिंदू हो तुम्हें क्या हो गया और मुसल्मान तुम्हें क्या हो गया इसाहियों तुम मैं आउँगा आपके साथ, मैं चलूँगा वहाँ पे फिर देखते हैं, इनको घसीटो, क्योंकि इनके हमले बंद नहीं होंगे, जब तक तुम नहीं करोगे कोई action, और तुम्हारा action क्या होना चाहिए भाईयों, तुम्हारा action यह होना चाहिए कि घेराओ करो, इनका घेराओ करो, expose Pakistan, I'm telling you, right, and the quality of Indians, and the quality of, मैं उनको Indians मानता ही नहीं, उनके पास पासपोर्ट कोई सा भी हो, वो PIO का कार्ड लेकर बैठे हो, NRA की identity लेकर बैठे हो, they are not Indian, they are garbage, खालेस्तानी, you are garbage, you are rubbish, तुम लोग कूडा कर गटो, सुर हो तुम लोग, और मैं तुम एक बाद बताता हूँ, ये जो है न, Indians, किसी भी कास्ट के हो, किसी भी community के हो, Hindu हो, Muslim हो, Sikh किसाही हो, इनका profile, जमीन आसमान का फर्क है खालिस्तानियों से, जमीन आसमान का फर्क है, और तुम देखना, जब तुम जाओगे न, पाकिस्तानी High Commission के सामने, और जब तुम प्रोटेस्ट करोगे, पाकिस्तानी Embassy के सामने, या किसी पाकिस्तानी Consulate के सामने, ये अपने बाप को बचाने आएंगे वाँपे, तब ये expose होगे, देखना, सब खालिस्तानी आ जाएंगे अपने बाप को बचाने, आप किसी गोरे को पैसा तो दुनिया भर के क्रिमिनल एलिमेंट है, उसको बोलना बेटा, चड़ ज़ादा आप पाकिस्तानी High Commission के उपर, पाकिस्तानी Embassy के उपर, और ओ ज़ंडा जो है रा, पाकिस्तान का, उसको निकाल नीचे है, यह सब पाकिस्तानी कर रहे हैं, और इनट का जबाप पत्थर होना चे भाईयों, बिने नमानत जल दिजल गए तीन दिन बीत, बोले राम सकोप तब भाईबन होए न प्रीत, जहां भे नहीं होता न, वहाँ प्रीत नहीं होती, प्यार से कोई नहीं मानता आज की दुनिया में, यह कली होगे दोस्तों, प्यार से कोई नहीं मानता, इनको ठोकोंगे न, तब इनकी चीखें निकलेंगी, जैसे मोधी जी ने कल ठोका था, शहवाज शरीफ को, मिमिया ने लगा शहवाज शरीफ, मोधी जी ने बोल दिया सब के सामने शी जिंग पिंग की आंखे और छोटी हो गई यह से देख रहा तो क्या चक्कर हो गया मोधी जी ने बोल दिया जो देश जो देश आतंक वाद को बढ़ावा देते हैं क्रोस बॉर्डर टेर्रिरिजम करते हैं उनको मिलके आप कंडेम करी है उनकी नकेल कसी है और नकेल कसने में क्या मतलब है FATF में जाएगा दुबारा यह पाकिस्तान मैं आपको बता रहा हूँ आज लिख के ले लो चार बार पहले सेर कर चुका यह जैसे आप और मैं नेनी ताल और शिमला जाते हैं ना यह पाकिस्तान FATF में जाता है यह दुबारा जाएगा FATF में दोस्तों यह दुबारा FATF में जाएगा और भारत भेजेगा इसको FATF में तब इसके नाक से खुन निकलेगा मैं एक और आपको बात बताता हूँ मोदी जी ने कल क्लियर कट बोल दिया तो यह शहवाज शरीफ ऐसे देख रहा है कि क्या बोल रहा है यार यह नरेंदर मोदी यह बात क्या कर रहा है क्या हो गया इसको अचानक भाई कुछ नहीं हुआ यह तो है मोदी जी सवेरे उपते हैं नाते दोते हैं आत्मों दोते हैं कपड़े बदल के योगा करते हैं ठेक है योगा करने के बाद काम पे लगते हैं पहला काम है तुमारा स्वाहा करना तो यह स्वाहा हो रहे हो तुम इसमें क्या है जब पाकिस्तानी हो तुमें जलील करते हैं तुम अबजेक्ट क्यों करते हैं make it easy for us make it easy on yourselves protest करनी की बात ही नहीं है तुम हो टर्रिस्ट बोल दो हाँ गर्ष से काउम टर्रिस्ट ने बोल दो हम पाकिस्तानी हैं टर्रिस्ट हैं कानी खतम हो गई भाई मोदी जी ने बोला अब ये बोला कि नहीं अब ये भी बोलने लगा उल्टा शेभाज शरीफ की हाँ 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 टर्रिस्ट के खिलाफ अब तो तुम खुद टर्रिस्ट हो तुम कैसे टर्रिस्ट के खिलाफ लड़ोगे हमारे लोगों ने बहुत जाने दी हैं ये पाकिस्तानी सब मकार मैं बता रहा हूँ इतना जुट बोलते हैं कि हमारे 80,000 लोगों ने टेररिजम के खिलाफ जाने दी वो किसने तुम्हारी जाने ली वो कौन थे जिसने उन पाकिस्तानियों को मारा वो तो पाकिस्तानी खुद थे तुम एक दूसरे को मार रहे हो तो दूसरा कैसे उसके लिए गिल्टी हो सकता है भाई तुम लोग तो खून की प्यासी कौम हो, एक दूसरे के गरदन उतारते रहते हो तुम लोग, तुम्हारा काम ही यही है, नफरत की बिना पर जो कौम बनी है, जो देश बना है नफरत के, फाउंडेशन पे, वो नफरत ही तो करेगा, वो प्यार मौपत थोड़ना करेगा, वो इंडिया पैदा करेगा Nobel Prize in Economics, आप लोग पैदा करोगे, हाफिस सहीब, आप लोग पैदा करोगे, मौलाना मसूद रज़र, आपको आता ही वो ही है, उसके अलाव आपको कुछ आता थोड़ना है, और जो एक बिचारे को Nobel Prize मिला था, और एक लड़की को Nobel Peace Prize मिला था, उसको आपको सलूट करते हैं, इनको ठोकते रहो, इनको ठोकते रहो, कई लोग कहते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं, बड़े ये, कि हम देख लें, क्या देख लोगे तुम, क्या देख सकते हो तुम, देख लो तुम्हें जो देखना है, मैं कुछ नहीं बोलू मत तुम्हें, तो अज आप अचीवर्स ऑफ दोस कंट्रीज बिकॉज और इंडियन्स आपकी मिडिल क्लास वैल्यूज आपकी कल्चिरिल वैल्यूज यह इंशूर करती हैं कि यू अर्ड़ टॉप आप हिंदू हो मुसलमानों सिख हो इसाई हो आप ऐसे हो जाओ और इन खालिस्तानियों का डमडम कर दो वहीं पर और कैसे करना यह मैंने आपको बता दिया किसी को कोई पैसे भेजने की कुछ करने की ज़रूत नहीं है अपने पास रखो पैसे खटा करो अपना ट्रेजर बनाओ ठोको इनको कैसे ठोकना है पीसफुली वह पीस टुकड़े वाला पीस नहीं सच्ची में पी दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया ना तो लाइक जरू करीगा आरे चैनल को सब्सक्राइब कर यह बेला करना बिलकुर नदूलियागा जैहिंद वंदे मात्रम और भारत माता की जैए जीतो वीवर्ज वीडियो में देखा वीडियो था मेजजर गौरवारिया का और वह बात कर रहे थे खालस्तान में में और खृतानियों के लोने बंय भी रख दिया कि dzieci डेंगे और बात कर रहे थे पूरी की पूरी की पूरी कोशिश कर रहे थे और to इसरा बात कर रहे थे कि जो पाकिस्तानी है वो जो आइटी एंजिलियर या किसी बड़ी कंपनी कैसी ही या वो कैसे बनेगे जबके उनको दमाग में सिर्फ नफरती पहलाए गई देखें बड़ी ही कड़ी बातें की हैं आज मेजर साब ने और बड़ा भी लगा है कि इतनी घिए जबसी बात है कि हर चीज़ का मद्भा उतार कर फ्याकर पाकिस्तान पर चले रही है यह लंदर ने चल रही है और ऐसे देशों में चल रही है लेकिन ये देश इंडिया में क्यों नहीं चल रही है इंडिया में क्यों खालिस्तान क्यों नहीं हो रही देखिए हमारा जो पाकिस्तान है पाकिस्तान में बड़े सारी मिसाइर है प्ठानों के अलग मिसाइल हैं बलोचों के अलग मिसाइल हैं सिंदियों के अलग मिसाइल हैं कई चोगों पर ऐसे चीजे हम देखते हैं और सुनत अगर ने खालिस्तानिक मुलक का मुतालबा करें तो बड़ी अजीब सी बात है और जीब सी बात से बढ़कर ये है कि जो प्रोटेस्ट करते हैं फिर वहां से जड़ा उतारा गया वह बड़ी शेमफुल बात थी और ऐसा नहीं होना चाहिए लेकिन आप उनको चुन-चुन के और असीहदार जाने दीगी हैं देखिए ये हम किसी को जवाब देने के बजाए अगर खुद सोचें कि हमने आज तक क्या किया है और उसका फ़ल हमें क्या मिल रहा है और क्यों लोग हमें दह्शत-गर्दी के साथ जोड़ते हैं तो इसके सारे जवाबात हमें खुद से मि लगाया हुगा है हुआ हैं नियुक्त कर्का पर मावम हैं और अपने लिए भी ऐस咪ंग है रिखतें और तो लेकिन फिर भी हमने हैं सिखाए क्या है क्या हमने के सबस्ट सिखा किये कोई नहीं नहीं पेकिन पर चल रहे हैं। ही तो पिर उसके उसके बाफ़ यह पर दंद्री मामला है हम धें लेकिन जब हम मर रहे हैं हमने असी हजार जाने को आद है यह तो बैस्के ऊपर यह नहीं होने चाहिए जब आप इस चीज़ को अपने लिए अपने लिए अरे अपनी ताकत के लिए अपनी पुर्सी के लिए बेगना लोगों की जाने आपने जाया की हैं तो फिर उसके उपर अगर आपके उपर लगता है तो उसको भी आपको आपके बढ़के एकसेप्ट करना चाहिए कि यह बिल्कुल हमारी नाहिली है और हम से यह कंट्रोल नहीं हो बारा क्योंकि हमने कभी अपनी अवाम को वह सके लुट में कर लोग वह सके कभी चुछ करने की कोशिश ही नहीं हम कुछेबल का रहे हैं और हम फिर एकिसली तीस जो हैं कंदोम को बिद्धान आख रहे है तकR वह अज हम काट रहे हैं कि हमारे जो यह थनक्रिक से जहां पर IMF से एक छोटी सी डीर होने पर यहां पर शाद आने बजाए जाए जाएं यहां पर अलहम्दुलिल्ला की सदाएं बलंद की जाएं पाकिस्तान डिफाल्ट होने से बच गया ऐसे नारे और गाने यह वो लगाया जग उस कौम ने कैसे आगे बढ़ना है यह तो सोच करके लिए लेकिन कहीं की पेसा हो रहा है गर कॉछा करके अगर कर यह तो प्र भूक यह को करना चाहिए नहीं होती है उसका मतलब यह नहीं होता कि हमने धार की अधर दीवारें खड़ी करते हैं नहीं होता हैं तो वाज़े एसा पी नहीं होता अगर कोई तो उसegenocy looking individual on the 올라isto मेसे कोर जिए भी लगाहिए तो anyhow उन्हों कोने माननुपात काथ यह जो इंडीय जो होआई इंको नुका उनका प्लावाण नहीं यह वोई लोग हैं जो बाहर सबस्क्राइब करें और इस पीचे यह फेल विदयो आप अचे लगा लब